नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. देखो selection post 10 की अभी आंसर की आई है, उसका मैथ का पेपर देखें, वो भी किसका, Graduate Level, ठीक है, शिफ्ट 3 है। जो भी pdf मिली है मैं उनकी कोशिश करूंगा वीडियो बना दूंगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सह अभाज्य संख्याओं का युग्म नहीं है। मतलब क्या कहने का, किसी दोनों संख्याओं में कुछ कॉमन ना हो। इसमें कुछ कॉमन है नहीं है, इसमें कुछ कॉमन है नहीं है, ये इसमें कुछ कॉमन है नहीं है, इसमें कॉमन है बिल्कुल है कॉमन, तो यही आंसर हो गया। अगला सवाल, यदि x और y का समांतर और गुणोत्तर माध्य क्रमशः इतना और इतना है तो x cube plus y cube का मान बताइए। देखो एक्स वाई का समांतर माध्य क्या होगा, x plus y upon two, इसकी वैल्यू दी थी आठ, और गुणोत्तर माध्य क्या होगा, अंडर रूट एक्स वाई बराबर थ्री रूट सेवन, तो यानी कि दोनों को स्क्वायर कर दो, एक्स वाई बराबर क्या होगा, तीन त्रिका नौ सत्ते तिरसठ, यहाँ से आ गया एक्स प्लस वाई बराबर आठ दूनी। देखो इसको सरल था, दिख रहा था नौ सत्ते तिरसठ, नौ सात सोलह भी होता है, तो यहाँ पर नौ का क्यूब क्या हो जाएगा सात सौ उनतीस और सात सौ और सात का तीन सौ तैंतालीस, नौ तीन बारह के दो हासिल लगा एक, कितना हो गया चार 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 आठ हो गया, सॉरी तीन चार तीन सात हो गया, सात तीन दस हो गया। अगला सवाल, एक चुनाव में 35% मतदाताओं ने उम्मीदवार पी के लिए मतदान किया, जबकि शेष में से 50% मतदाताओं ने क्यू के लिए मतदान किया, शेष मतदाताओं ने मतदान नहीं किया। यदि उम्मीदवार पी को मत देने वाले और मत न देने वालों के बीच का अंतर 1000 था, तो उस चुनाव में मतदान करने वाले मतदान करने के लिए योग्य व्यक्तियों की संख्या कितनी थी। देखो हमने मान लिया कि टोटल वोट कितने थे, 100 थे, उसमें 35% लोगों ने किसको दिया, पी को दिया। अब बचे कितने, 65 लोग बचे। 65 लोगों में 50% लोगों ने क्या किया, मतदान किया, और जो शेष है ना उन्होंने वोट नहीं किया, यानी कि 50% ने वोट कर दिया तो 85% ऐसे होंगे जिन्होंने वोट नहीं किया होगा, यानी कि ये हो गया, यहाँ पचास दूनी सौ हो गया, यानी कि वोट करने वाले और ना करने वाले दोनों संख्याएं बराबर होंगी, वो भी पैंसठ बटे दो होंगे, दो ये भी पैंसठ बटे दो, ठीक है ना, समझ में आ गई बात। अब इन दोनों में डिफरेंस देख लो, यानी कि सत्तर माइनस पैंसठ बटे दो यानी कि पाँच बटे दो, इसी की वैल्यू कितनी दी थी, एक हज़ार दी थी, निकालनी थी टोटल की, यानी कि सौ की, यानी कि एक हज़ार गुणे दो गुणे सौ बटे कितना हो गया, पाँच, पाँच चौकू बीस हो गया, यानी कि आंसर क्या आ गया, चालीस हज़ार। अगला सवाल, एक एयर कंडीशनर का अंकित मूल्य पैंतालीस हज़ार है और इस पर पंद्रह परसेंट बीस परसेंट की दो क्रमिक छूटें उपलब्ध हैं। एयर कंडीशनर का विक्रय मूल्य क्या होगा, पंद्रह परसेंट को क्या ले सकते हैं, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस और बीस पंजे सौ, यानी कि यहाँ पर देखो पैंतालीस हज़ार था, बीस की चीज़ से तीन का देखो क्या हो गया, छूट हो गई, तो बचे कितनी, सत्रह बटे बीस। इसी तरीके से पाँच की चीज़ में एक की छूट हो गई, चार बटे पाँच, यानी कि यहाँ से करेंगे तो पाँच ने पैंतालीस हो गया, जीरो से जीरो चला गया और यहाँ पर हो जाएगा पैंतालीस, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो चार पंजे बीस, चार चौको सोलह और दो अठारह, गुणे हो गया सत्रह। जी गुणा कर लो, जीरो जीरो सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, सत्रह एकम सत्रह और तेरह तीस आ गया, आंसर आ गया तुम्हारा। अगला सवाल, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के पी पर स्पर्श रेखा पी क्यू केंद्र ओ से होकर जाने वाली एक स्पर्श रेखा को बिंदु क्यू पर इस प्रकार मिलती है कि ओ क्यू बराबर तेरह सेंटीमीटर होता है, तो स्पर्श रेखा की लंबाई बतानी है। देखो एक बढ़िया सुंदर सा क्या बनाओ, पहले वृत्त बनाओ, बना लिया, केंद्र इसका क्या है, ओ है। कह रहा है पी पर स्पर्श रेखा पी क्यू ओ से होकर जाने वाली एक रेखा को बिंदु क्यू पर स्पर्श करती है। देखो एक रेखा ये हो गई, ठीक है, ये रेखा जा रही इस साइड पूरी चली गई और ये हो गया पी क्यू, कहाँ पर स्पर्श कर रही है, क्यू पर कर। अब सबकी डिस्टेंस पता है, इसकी कितनी पाँच, इसकी कितनी है तेरह, तो इसकी कितनी बची यहाँ पर आठ, और इसकी टोटल कितनी हो गई अठारह। कुछ नहीं, पी क्यू स्क्वायर बराबर होता है, यहाँ पर कुछ लिख लो, आर लिख लो, यहाँ पर लिख लो T, Q R into Q T. Q R कितना है तुम्हारा आठ है, क्यू टी कितना है अठारह, अठारह आठ एक सौ चौवालीस, यानी पी क्यू बराबर कितना आ गया बारह। अगला सवाल, यदि कोसेक ए माइनस बी बराबर दो, कॉट ए प्लस बी बराबर इतना, तो ए का मान बताना। देखो कोसेक में दो की वैल्यू कितने की होती है, ये सबको ही पता होगा, कोसेक तीस की वैल्यू होती है, यानी कि ए माइनस बी बराबर कितना आ गया तीस आ गया। अब यहाँ देखो ए प्लस बी किसकी होती है, इसमें साठ की होती है, कॉट साठ की वैल्यू होती है। कंपेयर करेंगे तो ए प्लस बी बराबर कितना आ गया साठ आ गया, दोनों को जोड़ दो, टू ए बराबर कितना आ गया नब्बे, यानी कि ए बराबर कितना आ गया पैंतालीस। अगला सवाल, एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप इतना, इसका क्षेत्रफल कितना। देखो समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या है, थ्री ए बराबर साठ हो गया, यानी कि ए बराबर कितना आ गया बीस, दो का कितना गिना दस गुना दस का स्क्वायर सौ रूट थ्री। ये बहुत बार बता चुका हूँ। क्या होता है कि अगर भुजा दो है तो एरिया थ्री होगा, रूट थ्री। भुजा मान लो अब यहाँ पर कितनी बीस हो गई, क्या गुनी हो गई दस गुनी हो गई, इसी दस का स्क्वायर कर दो और रूट थ्री का गुणा कर दो। अगर मान लो तीस गुनी हो जाती, सॉरी तीस हो जाती तो पंद्रह गुनी हो गई, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, रूट थ्री यहाँ पर चिपका दो इसके साथ। अगला सवाल, ऋतु ने दो टीवी सेट अड़तालीस सौ प्रत्येक पर बेचे, जिनमें से एक पर बीस परसेंट का लाभ हुआ, दूसरे पर बीस परसेंट की हानि, उसका कुल प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगी। देखो सिंपल सा बात है, ये तो सभी को पता होगा कौन सा, x plus minus y plus minus x into y upon hundred. लाभ हुआ यानी कि बीस परसेंट का, नीचे लिख लो बीस परसेंट का लाभ हुआ, दूसरे में हानि हुई प्लस माइनस माइनस यानी बीस गुणे बीस बटे सौ, ये तो कैंसिल आउट हो गया, यानी कि माइनस का चार है या माइनस का मतलब हानि हो रही है चार परसेंट की। अगला सवाल, दिनेश ने किताब का एक सेट 1200 में खरीदा और उसे 900 में ही बेच दिया, उसके द्वारा हानि का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तीन सौ रुपये की हानि हुई, कितने पर, बारह सौ पर, तीन चौकू बारह हो गया, गुणे सौ कर दो, पच्चीस परसेंट की टोटल हानि हुई है। अगला सवाल, एक पुलिसकर्मी ने चोर को 80 मीटर की दूरी से देखा, चोर की चाल इतनी है और पुलिसकर्मी की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, 18 सेकंड के बाद उनके बीच की दूरी क्या है? देखो सबसे स्पेशल चीज देखी सवाल में क्या देखी, चोर पुलिस वालों से तेज भाग रहा है, जो हकीकत बात बताएगी इस बार, ठीक है। अब देखो इनके बीच की दूरी 80 थी, यानी कि चोर जो भाग, चोर स्पीड अगर गेन करेगा क्या करेगा, सफेद चाल से, इसकी 21 थी, पुलिस वाले की एक, यानी एक ही स्पीड से वो बढ़ता चला जाएगा, एक किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि इसको मीटर प्रति सेकंड में करेंगे तो इतना आ गया। अब यहाँ पर समय 18 था, यानी कि वो देखो पाँच मीटर की डिस्टेंस कवर बढ़ाता चला जाएगा, यानी कि पहले 80 थी और 18 सेकंड में कितना बढ़ा लेगा, पाँच मीटर और बढ़ा लेगा, यानी टोटल कितनी हो जाएगी, पच्चीस, ठीक है ना। अगला सवाल, पहली पांच सम प्राकृतिक संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। देखो इससे सरल सवाल ही नहीं हो सकता, समझ के बात मानो, क्योंकि क्या होता है पहली सम संख्या क्या होती है, दो होती है, फिर लास्ट वाली क्या होगी तुम्हारी, दस होगी, क्योंकि पांचवी बात कर रहे हैं, यानी पाँच दूनी दस, डिफरेंस सेम होता है, इन दोनों को जोड़ दो बारह बटे दो, यानी कि आंसर क्या आ गया। अगला सवाल, मतदान करने के लिए पात्र लोगों में से 28% लोग 20 से 25 वर्ष के बीच के हैं। एक चुनाव में मतदान करने के लिए पात्र 20 से 25 वर्ष के बीच के उम्र लोगों वाले लोगों में 75% ने वास्तव में मतदान किया। उस चुनाव में 20 से 25 वर्ष के बीच के व्यक्तियों की संख्या जिन्होंने वास्तव में मतदान किया था, मतदान हेतु पात्र लोगों की संख्या का कितना प्रतिशत है? देखो हमने मान लिया टोटल कितने थे, 100 थे। अब 28% लोग 20 से 25, यानी कि इसका 28% जब निकालेंगे तो 28 आ गया। ये इनकी उम्र क्या थी, 20 से 25। अब कह रहे हैं एक चुनाव में मतदान करने के लिए पात्र 20 से 25 वर्ष के बीच के उम्र लोगों ने 75% ने वोट किया केवल, यानी 28 का 75% निकालेंगे तो 25 तिया पचहत्तर, पच्चीस चौकू सौ, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि 21 लोगों ने वोट किया है। तो कह रहा है जिन्होंने वोट किया वो कितने परसेंट थे, यानी इक्कीस बटे सौ गुणे सौ, कितने लोगों ने वोट किया, इक्कीस परसेंट लोगों ने वोट किया। अगला सवाल, यदि पी संख्याओं का औसत क्यू, क्यू स्क्वायर है, क्यू संख्याओं का औसत पी स्क्वायर है, तो पी प्लस क्यू संख्याओं का औसत क्या होगा। देखो पी का औसत क्यू स्क्वायर है, यानी कि इनका योग कितना हो जाएगा, पी क्यू स्क्वायर हो जाएगा। क्यू का औसत क्या है, पी स्क्वायर है, यानी कि इनका योग क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर क्यू हो जाएगा। यानी कि दोनों को जोड़ दो, दोनों को जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, पी क्यू कॉमन आ जाएगा, बचेगा क्या, पी प्लस क्यू बचेगा। संख्याएं कितनी थी, पी प्लस क्यू थी, यानी डिवाइड कर दो तो एवरेज क्या आ जाएगा, पी क्यू आ जाएगा। अगला सवाल, जीरो पॉइंट नौ और वन पॉइंट फाइव का तृतीय अनुपात ज्ञात करना है। कुछ नहीं, बी का स्क्वायर अपॉन ए होता है क्या, थर्ड अनुपात। बी का square one point five into one point five upon point nine हो गया। जीरो पॉइंट से पॉइंट गया, यानी तीन तिरका नौ हो गया, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह हो गया, पचम पच्चीस, यानी टू पॉइंट फाइव आंसर आ गया। अगला सवाल, पहली आठ विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा? तो पहले तो आठ संख्याओं का सम पता होना चाहिए विषम का। विषम का क्या होता है, एन स्क्वायर होता है, यानी कि आठ दिया तो अट्ठू टू चौंसठ। अब एवरेज निकालना तो नंबर डिवाइड कर दो, यानी कि अट्ठू टू चौंसठ। ये फार्मूले हैं, इंपॉर्टेंट हैं, कहीं ना कहीं आपको दो नंबर आपको मिलेंगे, इसे नोट डाउन कर लो और याद लर्न कर लो, इनको कहीं लिख के रखो, बार बार इनको याद करो, रिवाइज करो। अगला सवाल, आरिफ ने वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होने वाली 25% वार्षिक ब्याज की दर से लिया गया ऋण तीन वर्ष के बाद 15,625 का भुगतान करके चुकाया, तो ऋण की राशि कितनी थी? देखो 25% क्या ले सकते हैं, एक बटे चार, यानी कि चार की चीज़ हो गई पाँच। तीन साल की बात करें क्यूब कर दो, यानी कि ये हो गया चौंसठ, ये हो गया एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस की वैल्यू दी गई थी कितनी, पंद्रह छः सौ पच्चीस। हमें निकालना क्या था, चौंसठ की वैल्यू निकालनी थी। तो देखो सिंपल सा है, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, छः बचा, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, फिर काट दो, पाँच एकम पाँच हो गया, बचा कितना, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, गुणा कर दो, यहाँ से लिख सकते क्या, आठ टू चौंसठ लिख सकते हैं, यानी कि आठ पंजे चालीस हो गया, आठ दूनी सोलह चार बीस हो गया, आठ एकम आठ दो दस हो गया, गुणे आठ कर दो, आठ हज़ार आंसर आ गया। ये क्यूब वाला समझ में आ रहा है ना, जैसे मान लो पहली साल चार थी, दूसरी साल ब्याज सहित पाँच हो जाएगी, फिर दूसरी साल में भी चार से पाँच बड़ी होगी, फिर तीसरी साल भी चार से पाँच बढ़ेगी। जब इनका रेशियो मेंटेन करोगे ना तो ये तुम्हारा क्यूब पर ही रुकेगा, यानी कि चौंसठ से एक सौ पच्चीस राशि हो जाएगी। अगला सवाल, महेश और सुरेश एक काम को सोलह दिन बारह दिनों में कर समाप्त कर सकते हैं। महेश से शुरू करके वे एकांतर आधार पर काम करते हैं, पूरे काम को समाप्त करने में कितना समय लगेगा? पहले तो एलसीएम ले लो और टोटल वर्क निकाल लो। ये महेश था, ये सुरेश था, एलसीएम लिया अड़तालीस, टोटल वर्क आ गया, ये सोलह तीन अड़तालीस और ये बारह चौक अड़तालीस। महेश से काम शुरू हुआ तो महेश एक पहले दिन तीन करेगा, फिर आ गया सुरेश, सुरेश दूसरे दिन कितना करेगा, चार करेगा, यानी कि दो दिन में कितना काम हो रहा, सात, यानी टू डेज में सात काम हो रहा है। अड़तालीस में हम क्या करें, सात से डिवाइड कर दो, सात छक्के बयालीस, यानी कि बयालीस काम हो गया अड़तालीस में से। काम बचा कितना, छः बचा था। अब छः करने कौन आएगा, महेश करने आएगा। पहले तो देखो इसमें दो का गुणा कर लो, क्योंकि दो दिन की बात थी, बारह हो। अब महेश करेगा, यानी छः से तीन काम महेश ने कर दिया, कितने दिन लगे होंगे, एक दिन लगा, यानी बारह एक तेरह हो गया। काम बचा कितना, तीन काम बचा। अब कौन आएगा, सुरेश, यानी कि तीन बटे क्या हो गया, तेरह, तो आंसर क्या आ गया, तेरह सही तीन बटे।
अगला सवाल, एक्स अपान वाई का मान बताना यदि ये दिया गया है। देखो कंपोनेंट और डिविडेंड जिसको आता वो लगा लेना, ठीक है। मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ, आठ एक्स आठ पंजे चालीस वाई और सात एक्स प्लस सात पंजे पैंतीस वाई हो गया, तो ये हो जाएगा एक्स बराबर चालीस और पैंतीस कितना हो गया पचहत्तर वाई, यानी एक्स अपान वाई कितना हो गया पचहत्तर बटे। अगला सवाल, यदि जून 2016 की तुलना में इन कक्षाओं के लिए जून 2017 में बच्चों की संख्या में 20 परसेंट की वृद्धि हुई, तो जून 2016 में स्विमिंग और एथलेटिक्स और संगीत कक्षाओं में भाग लेने वाले बच्चों की कुल संख्या कितनी थी? देखो 20 परसेंट की वृद्धि हुई, यानी 20 परसेंट क्या ले सकते हैं एक बटे पाँच, यानी पाँच की चीज़ क्या होगी छः होगी। इसकी वैल्यू कितनी थी, थी छः सौ, ये सवाल में दी हुई है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी पाँच सौ हो जाएगी। परसेंटेज सबका सेम भाई, जिस परसेंटेज से इसमें से पार्टिसिपेट कर रहे थे ना उसी में 2016 में किए होंगे। तो देखो स्विमिंग और एथलीट कहाँ दिए गए हैं, ये दिए हैं, यानी कि ये 22 हो गया, और संगीत कहाँ दिया गया ये 16, 16 और 22 कितना हो गया अड़तीस, पाँच सौ का अड़तीस परसेंट निकाल दो, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच पंद्रह चार उन्नीस, एक सौ नब्बे। अगला सवाल देखो, एक सारणी दी गई है, पूछा गया सभी वर्गों के छात्रों की अधिकतम संख्या किस विभाग में है। देखो सभी को जोड़ना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं। सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह हो गया, चौदह दो सोलह हो गया, सोलह और एक सत्रह सौ हो गया, सॉरी एक सौ, हाँ सत्रह सौ हो गया, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह हो गया, यहाँ जोड़ दो सात तीन दस हो गया, दस चार चौदह हो गया, चौदह तीन सत्रह हो गया, सत्रह में एक जोड़ेंगे तो अठारह हो गया, अठारह और अठारह अस्सी हो गया, यहाँ जोड़ दो पाँच तीन आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह पाँच अठारह, अठारह सौ पचास हो गया, यहाँ जोड़ो छः चार दस, दस सात सत्रह, सत्रह छः तेईस हो गया। आंसर तो यहीं तो मिल गया तेईस सौ, ठीक है। ई में सबसे ज़्यादा होंगे, अगर जोड़ने में कुछ गलती हो गई ना तो उसे देख लेना, ऐसा ना हो कमेंट भरने लगो। अगला सवाल, ट्रायंगल टी ए पी में एंगल टी ए पी साठ डिग्री है, टी ए छः है, ए पी इतना है और के इतना है। ए पी का मध्य बिंदु के से एक रेखा टी पी से ओ पर इस प्रकार मिलने के लिए बढ़ाई जाती है कि एंगल ए के ओ एक सौ बीस डिग्री है, तो ओ के की लंबाई बताइए। चलो एक सुंदर सा त्रिभुज बनाते हैं, ये त्रिभुज बना दिए और यहाँ क्या होगा टी ए पी होगा, यानी कि टी ए और पी। एंगल टी ए पी कितना साठ है, टी ए पी कितना साठ है। अब देखो टी ए बराबर कितना कह रहा है छः, ए पी बराबर कितना कह रहा है आठ, के ए पी का मध्य बिंदु है, ए पी का मध्य बिंदु है क्या के, के से एक रेखा टी पी से ऊपर इस प्रकार मिलने के लिए बढ़ाई जाती है कि ए के ओ, ए के और ओ, यानी कि इस तरीके से कुछ रहा। ये कितना 120।
ठीक है, अब ये कितना हो गया, चार हो गया, ये चार हो गया। अब कह रहा है ओके की लंबाई बताना है। देखो सिंपल सा ये कितना हो गया, साठ हो गया। यहाँ देखो ट्रायंगल ओ पी के और ट्रायंगल टी पी ए में दो एंगल देखो बराबर हो गए, कौन सा साठ डिग्री तो दोनों में है, बिल्कुल बोलोगे है। एंगल पी दोनों में कॉमन हो गया, कॉमन हो गया बिल्कुल, तो तीसरा कोण तो अपने आप कॉमन हो जाएगा। यानी कि सिमिलर हो गया, सिमिलर हो गया तो क्या हो गया, ये भुजा इसकी आधी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, तीन सेंटीमीटर। अगला सवाल देखो टू की पावर एक्स बराबर थ्री की पावर वाई बराबर छः की पावर जेड हो गया। अब इसकी क्या बतानी, वैल्यू बतानी। देखो इनके सबके बराबर रख लो के, टू की पावर एक्स बराबर थ्री की पावर वाई बराबर सिक्स की पावर जेड बराबर हो गया के। तो देखो टू बराबर क्या हो जाएगा, के बराबर वन अपॉन एक्स, तीन बराबर कितना हो जाएगा, के बराबर वन अपॉन वाई। यहाँ देखो सिक्स की पावर जेड बराबर के था, तो यानी सिक्स बराबर क्या हो जाएगा, के की पावर वन अपॉन जेड हो जाएगा। इसको क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे दो लिख सकते हैं, यानी कि तीन की जगह क्या रख सकते हैं, के की पावर वन अपॉन वाई और दो की जगह के की पावर वन अपॉन एक्स बराबर क्या होगा, के की पावर वन अपॉन जेड। अब यहाँ क्या होगा, बेस सेम होता तो घातें क्या होती, जुड़ जाती, यानी one upon x plus one upon y बराबर के की पावर वन अपॉन, कंपेयर कर दो, one upon x plus one upon y बराबर वन अपॉन जेड हो गया। यहाँ से जब वैल्यू निकालेंगे one upon x plus one upon y minus one upon z बराबर। अगला सवाल, ए प्लस बी बराबर दिया रूट ग्यारह, ए माइनस बी बराबर दिया रूट सेवन और इसकी वैल्यू हमें बतानी है। देखो इस टाइप का एक सी एच एस एल में भी पूछा गया। देखो यहाँ पे दो चीज़ें होती है वो हमेशा याद करके रखो, क्या ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, फोर ए बी होता है। और एक चीज़ और याद करके रखो, क्या ए प्लस बी का होल स्क्वायर प्लस का ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो बराबर आया था टू ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर। वैल्यू पुट कर दो, देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर ग्यारह हो गया, माइनस का ए माइनस बी का यानी सात हो गया, बराबर फोर ए बी हो गया, यानी कि ए बी बराबर क्या आ गया, वन आ गया। यहाँ भी कर दो तो ग्यारह हो गया प्लस का सात हो गया बराबर टू ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, यहाँ हो गया दो ने में अठारह हो गया, तो ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर बराबर कितना आ गया, नौ आ गया। वैल्यू रख दो इसकी तो वन हो गई गुणे नौ हो गया, यानी कि आंसर क्या आ गया, नौ। ये ब्रैकेट जब खोलोगे ना तो अपने आप तुमको फोर ए भी मिल जाएगा, इसको खोलोगे तो अपने आप ये मिल जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, यदि थीटा बराबर 120 डिग्री है, पी बराबर इतना है, तो इसे दिखाना इस टर्म में क्या सही होगा। देखो पी बराबर क्या लिख सकते हैं, कॉस 120 डिग्री यानी प्लस साइन 120 डिग्री, क्या लिख दो कॉस 180 माइनस सिक्सटी।
प्लस का साइन एक सौ अस्सी माइनस सिक्सटी। देखो ये पहुंच गए सेकंड क्वाड्रेंट में, ये नब्बे के बाद क्या आएगा, नब्बे प्लस तीस कर दो या तो एक सौ अस्सी प्लस माइनस साठ कर दो। तो इसमें केवल क्या होता है, साइन थीटा द्वारा पॉजिटिव होता है। तो देखो ये क्या हो गया, माइनस का कॉस साठ हो जाएगा और ये प्लस का साइन साठ हो जाएगा। देखो क्या होता है कि एक सौ अस्सी वाले में चेंज नहीं होता है। कॉस साठ की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का एक बटे दो प्लस का साइन साठ की रूट थ्री बाई टू। तो देखो यहाँ से one point seven three two minus का वन हो गया, अपॉन क्या हो गया टू, यानी point seven three two upon दो हो गया, दो से काटो दो तीन छः, यानी कि पॉइंट थ्री समथिंग आंसर आएगा। यानी कि जीरो से क्या हो रहा है, बड़ा आ रहा है। पी की value point zero point three something कुछ आ रही है, यानी कि जीरो से बड़ी आ रही है, बराबर है नहीं है, या तो जीरो से छोटी है नहीं है, तो ये तो दोनों तीनों गलत हो गए। तो आंसर क्या हो गया तीसरा। अगला सवाल, दोनों वर्षों में कंपनी सी की कुल बिक्री का दोनों वर्षों में कंपनी डी की कुल बिक्री से अनुपात कितना है। देखो भैया बी सी का कहाँ है बी, देखो सी सत्रह और बारह कितना उनतीस हो गया, जैसे ही उनतीस देखा खुश होना चाहिए, आंसर आ गया। डी का भी देख लो, यहाँ पर पंद्रह था, यहाँ पर इक्कीस था, यानी कि छत्तीस हो गया, आंसर ये क्या हो गया उनतीस रेशियो छत्तीस। चलिए अगला सवाल, ये देखो एक अगस्त की शिफ्ट थ्री कंप्लीट कर लिए, ये Graduate Level का सवाल पेपर था। आप देख सकते हैं जब Graduate Level का इस लेवल का आया है तो ट्वेल्थ और टेंथ का किस लेवल का रहा होगा। काफ़ी अच्छे सवाल थे, कुछ सवाल तो अच्छे थे जेन्युइन, अगर आपको नहीं उसका फार्मूला वगैरह पता है तो उसको टाइम लगेगा, कर तो लेते ही हैं। देखो अर्थमेटिक में यही चीज़ होती है कि आपको फार्मूले याद हो चाहे ना हो, कहीं ना कहीं से आप बना ले जाओगे, लेकिन एडवांस में ये नहीं होता, चीज़ें आपको नॉलेज में होनी चाहिए, याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।